दोस्तों, इस वीडियो में हम ICICI Bank के बेस्ट क्रेडिट कार्ड के बारे में डिस्कशन करेंगे। अब वैसे अगर हम ICICI Bank की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके देखें तो वहां पे ढेरों ऐसे क्रेडिट कार्ड्स हैं जो आज की डेट में ICICI Bank हमें ऑफर करता है। लेकिन आज की वीडियो में हम ये डिस्कशन करेंगे कि इतने सारे क्रेडिट कार्ड्स में से जो आज की डेट में ICICI Bank हमें ऑफर करता है, इसमें से बेस्ट क्रेडिट कार्ड्स कौन से हैं। तो इस वीडियो में हम टोटल पांच ऐसे ICICI Bank के बेस्ट क्रेडिट कार्ड्स के बारे में डिस्कशन करेंगे जिनकी सबसे ज्यादा ICICI Bank में सेल होती है, जो जो अपने आप में अगर हम सारे क्रेडिट कार्ड्स को उठाएं, देखो बहुत सारे क्रेडिट कार्ड्स हैं जो आज की डेट में आईसीआईसीआई ऑफर करता है, उनमें से पांच ऐसे कौन से बेस्ट क्रेडिट कार्ड्स हैं जो आज की डेट में ICICI Bank हमें ऑफर करता है। सबसे पहले हम डिस्कशन करेंगे जिसे हमने रैंक फिफ्थ पे रखा है, फिर हम फोर्थ रैंक पे जिसको रखा है उसका उसके बारे में डिस्कशन करेंगे, और ऐसे अंत में हम डिस्कशन करेंगे उस क्रेडिट कार्ड के बारे में जिसे हमने रैंक वन पे रखा है। अब हर कैटेगरी के हिसाब से हमने मतलब एक तरह से क्रेडिट कार्ड को रखा है। कोई क्रेडिट कार्ड फ्यूल के पॉइंट ऑफ व्यू से अच्छा है, तो कोई क्रेडिट कार्ड एक तरह से ऑनलाइन खर्चों के हिसाब से अच्छा है। तो हर क्रेडिट कार्ड की एक अपनी मान्यता है। तो हर इस वीडियो में हम पांच क्रेडिट कार्ड के बारे में डिस्कशन करेंगे। अब सबसे पहले रैंक फिफ्थ पे जिस क्रेडिट कार्ड को हमने रखा है, इसका नाम है ICICI Bank का प्लेटिनम क्रेडिट कार्ड। अब ये एक ऐसा क्रेडिट कार्ड है ICICI Bank का जिसका अगर मैं आपको ये कहूं कि बिकता सबसे ज्यादा है, सबसे ज्यादा यही क्रेडिट कार्ड बिकता है, सबसे आसानी से भी यही क्रेडिट कार्ड मिलता है, लेकिन इस क्रेडिट कार्ड का कोई भी फीचर नहीं है। मतलब जिसे मैं ये कहूं ना कि आपने ये क्रेडिट कार्ड तो ले लिया, ये बात ठीक है कि अगर आपका सिबिल स्कोर उन्नीस इक्कीस भी है, थोड़ा कम भी है, तब भी आपको ये क्रेडिट कार्ड मिल जाएगा। अच्छा, कुछ लोग होते हैं कि सिबिल स्कोर बिल्कुल ही खराब है, क्रेडिट कार्ड मिलता ही नहीं है, लेकिन फिर भी सिबिल बनाने के लिए क्या करते हैं, क्रेडिट कार्ड को लेते हैं, एफडी के अगेंस्ट में लेते हैं। तो उस केस में भी जब हम ICICI Bank का क्रेडिट कार्ड, मान लो पचास हज़ार रुपये की मैंने एफडी कराई ICICI Bank में और मेरा सिबिल स्कोर खराब है, मेरी मजबूरी है कि मेरे को एफडी के अगेंस्ट में क्रेडिट कार्ड लेना है, तो पचास हज़ार की अगर मान लो मैंने एफडी कराई और मैं कहता हूँ कि मेरे को ICICI Bank वाले कोई क्रेडिट कार्ड दें, तो उस केस में भी ऐसा नहीं है कि आईसीआईसीआई आपको सीधा कहेगा चलो जी आईसीआईसीआई का अमेजॉन क्रेडिट कार्ड ले लो, उसकी हम लिमिट पैंतालीस हज़ार रुपये बना देते हैं। नहीं, उस टाइम पे भी अगर आप एफडी के अगेंस्ट भी लेते हो ना, और अगर आपका सिबिल स्कोर खराब है तो भी सिर्फ दो ही क्रेडिट कार्ड का ऑप्शन दिखाता है। पहला दिखाएगा प्लेटिनम का और दूसरा दिखाएगा कोरल वाले क्रेडिट कार्ड का। ये दो ही क्रेडिट कार्ड के ऑप्शन दिखाएगा आपको अगर आपका सिबिल स्कोर खराब है और आप एफडी के अगेंस्ट में लेना चाहते हो। तो इसलिए मैं बोल रहा हूं कि मिल आसानी से जाता है ये प्लेटिनम वाला क्रेडिट कार्ड। फीचर के नाम पे ये मान लो बस कि आईसीआईसीआई का एक टैग आपको मिल रहा है कि आपके पास आईसीआईसीआई का एक क्रेडिट कार्ड है, अदरवाइज रिवॉर्ड पॉइंट कुछ नहीं है, कुछ भी नहीं है, और ना ही कोई ज्वाइनिंग फीस है और ना ही कोई एनुअल फीस है। मतलब बस आपके पास एक क्रेडिट कार्ड आ जाएगा जिससे आप अपना सिबिल स्कोर वगैरह वगैरह कुछ कुछ इंप्रूव कर सकते हो। बाकी जो थोड़े बहुत फीचर हैं एक बार उसको देख लेते हैं। ये साफ साफ ये बोलते हैं कि अगर मान लो आप सौ रुपये का खर्चा करते हो कहीं पे भी ऑनलाइन, तो आपको दो रिवॉर्ड पॉइंट्स मिलेंगे। एक रिवॉर्ड पॉइंट की वैल्यू पच्चीस पैसे के बराबर है, तो आपको एक तरह से सौ रुपये का खर्चा करने पे zero point five zero rupees के रिवॉर्ड पॉइंट्स मिलेंगे, यानी आधे पैसे का आपको जीरो पॉइंट फाइव परसेंट का आपको कैशबैक मिलेगा। लेकिन अगर मान लो आप खर्चा करते हो किसी भी इंश्योरेंस पेमेंट के लिए या फिर किसी भी यूटिलिटी बिल की पेमेंट के लिए, जैसे कि पानी का बिल, आपका बिजली का बिल, मोबाइल रिचार्ज वगैरह वगैरह, कोई भी यूटिलिटी बिल पे खर्चा करते हो तो इंश्योरेंस और यूटिलिटी बिल पे खर्चा करने पे सौ रुपये का खर्चा करने पे सिर्फ एक रिवॉर्ड पॉइंट ही मिलेगा, यानी सौ रुपये का खर्चा करने पे सिर्फ पच्चीस पैसे का ही कैशबैक मिलेगा। इसके अलावा अगर मान लो आप हिंदुस्तान पेट्रोलियम के पेट्रोल पंप पे जाते हो और वहाँ पे पेट्रोल डलवाते हो तो वन परसेंट का फ्यूल सरचार्ज का वेवर आपको मिल जाएगा। लेकिन सिर्फ और सिर्फ ये जो वेवर मिलेगा इस क्रेडिट कार्ड से, ये सिर्फ और सिर्फ हिंदुस्तान पेट्रोलियम के पेट्रोल पंप पे मिलेगा। अगर आप जाकर के आईओसीएल के पेट्रोल पंप पे पहुंच गए तो वहां पे फ्यूल सरचार्ज वेवर भी आपको नहीं मिलेगा, ठीक है जी। और इसके अलावा वही डाइनिंग बेनिफिट जो हर एक क्रेडिट कार्ड आपको देता है, तो ये डाइनिंग बेनिफिट आपको मिल जाएगा लगभग लगभग पंद्रह परसेंट। जो भी ICICI Bank के पार्टनर रेस्टोरेंट्स है वहाँ पे अगर आप डाइनिंग करोगे तो पंद्रह परसेंट का आपको कैशबैक मिल जाएगा। बस इस क्रेडिट कार्ड का फायदा ये है, कई बार जैसे हम अमेजोन पे जाते हैं, फ्लिपकार्ट पे जाते हैं, कोई सामान खरीदते हैं, तो वहाँ कई बार नीचे लिखा होता है कि दस परसेंट कैशबैक अगर आपके पास आईसीआईसीआई का क्रेडिट कार्ड है। कई बार लिखा होता है ना कि पंद्रह परसेंट का कैशबैक अगर आपके पास ICICI का क्रेडिट कार्ड है। तो बस एक टैग आपको मिल रहा है कि हाँ जी मेरे पास ICICI का एक क्रेडिट कार्ड है, बस ये टैग मेरे को मिल रहा है। और आपका सिबिल स्कोर अगर थोड़ा बहुत खराब है तब भी ये वाला क्रेडिट कार्ड आपको आसानी से मिल जाता है, ठीक है। बस ये इसका एक बेनिफिट है, तो इसे हमने इसलिए हमने इसको रैंक फिफ्थ पे रखा है। बिकता बहुत ज़्यादा है, बिकता बहुत ज़्यादा है क्योंकि आसानी से बनता ही ये वाला है, ठीक है जी। इसके बाद रैंक फोर पे जिसको हमने रखा है उसका नाम है ICICI Bank का coral credit card. मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया अगर आपका सिबिल खराब है तो प्लेटिनम या फिर कोरल, ये दो ही क्रेडिट कार्ड्स की प्रोबेबिलिटी है कि आपको मिल जाए, ठीक है। प्लेटिनम वाले की तो बिल्कुल ज्वाइनिंग फीस भी जीरो है, एनुअल फीस भी जीरो है, लेकिन कोरल वाले की जो ज्वाइनिंग फीस है ये पाँच सौ रुपये आपको देनी पड़ेगी, ठीक है। अब इसके एक बार फीचर्स को देखते हैं। इसका इस अगर मैं कोरल वाले की बात करूँ ना तो जो प्लेटिनम वाले फीचर्स हैं ना वो तो सारे के सारे सेम है ही हैं, बस इसके अंदर दो एडिशनल फीचर्स और आ जाते हैं, ठीक है। एक बार हम डिस्कस कर लेते हैं। पहला फीचर ये बोलते हैं कि चाहे आप बुक माई शो से बुक करो या फिर आइनॉक्स से, ठीक है, मूवी की टिकट्स अगर आप बुक करते हो तो मान लो आपने महीने में दो टिकट बुक करी, तो जो दूसरे वाली टिकट होगी ना, ये पहली टिकट और इसके साथ में दूसरे वाली टिकट, दूसरे वाली टिकट के ऊपर आपको पच्चीस परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा आपको सौ रुपये का डिस्काउंट मिलेगा। जैसे मान के चलो आपने दो टिकटें बुक करी दो सौ दो सौ रुपये की, ठीक है जी। अब पहली वाली के तो दो सौ आपको देने ही देने हैं, दूसरे वाली के जो दो सौ हैं इसके ऊपर आपको पच्चीस परसेंट का कैशबैक मिल जाएगा, यानी पच्चीस दूनी पचास रुपये का आपको कैशबैक मिल जाएगा। ज़्यादा से ज़्यादा आपको सौ रुपये का कैशबैक मिल सकता है। जैसे मान के चलो कि आपने लेट सपोज चार सौ चार सौ रुपये की दो टिकटें बुक करी, ठीक है, पहले वाली के तो देने ही देने हैं, दूसरे वाली पे पच्चीस परसेंट का आपको कैशबैक मिल गया, यानी सौ रुपये का ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट हो गया। मान लो पाँच पाँच सौ रुपये की दो टिकटें बुक करी तो दूसरे वाले पे ज़्यादा से ज़्यादा मतलब पच्चीस परसेंट का मिला, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, अब एक सौ पच्चीस रुपये का नहीं मिलेगा, ज़्यादा से ज़्यादा सौ रुपये का ही बेनिफिट आपको मिलेगा। और महीने में आप दो बार ऐसा बेनिफिट उठा सकते हो बुक माई शो पे और दो बार आप बेनिफिट उठा सकते हो आइनॉक्स पे, ठीक है। तो मतलब कहने का मतलब चार बार आप बुक मूवी की टिकट बुक करनी है, चाहे बुक माई शो से कर लो चाहे आइनॉक्स से कर लो, तो एक तरह से अगर आप मूवीज देखने के शौकीन हो तो महीने में आप चार सौ रुपये तक बचा सकते हो। पहला तो इसका बेनिफिट हो गया ये। दूसरा दूसरा बेनिफिट ये है कि इसके अंदर आपको एयरपोर्ट लॉन्च का एक्सेस मिल जाता है, ठीक है जी। अब लेकिन इसकी टर्म एंड कंडीशन ये है कि अच्छा, पहली चीज़ तो कितनी बार मिलेगा, साल में चार बार एयरपोर्ट लॉन्च का आपको एक्सेस मिलता है, मतलब हर क्वार्टर में एक एयरपोर्ट लॉन्च का एक्सेस मिलता है। लेकिन इसकी टर्म एंड कंडीशन ये है कि मान लो पिछले क्वार्टर में, मान लो जनवरी, फरवरी और मार्च, ये पहला क्वार्टर, ये मान लो एक क्वार्टर गया, ठीक है, ये चौथा क्वार्टर हो गया, ठीक है। अब मान लो अगले क्वार्टर में आपको एक एयरपोर्ट लॉन्च का एक्सेस तभी मिलेगा जब इस पिछले क्वार्टर में आपने कम से कम पाँच हज़ार रुपये का खर्चा किया हो। पता लगे आपने पिछले क्वार्टर में अपने क्रेडिट कार्ड से सिर्फ चार हज़ार रुपये का खर्चा किया है, तो अगले क्वार्टर में फिर आपको एयरपोर्ट लॉन्च का एक्सेस नहीं मिलेगा। यानी पिछले क्वार्टर में कम से कम आपने अपने क्रेडिट कार्ड से पाँच हज़ार रुपये खर्चे होने चाहिए, तभी अगले क्वार्टर में जाके आपको एक एयरपोर्ट लॉन्च का एक्सेस फ्री मिलेगा। ऐसे ही जब आप इस क्वार्टर में पाँच हज़ार खर्च करोगे तो अगले क्वार्टर में जाके आपको एक एयरपोर्ट लॉन्च का एक्सेस मिल जाएगा, ठीक है जी। अच्छा, इसके अलावा हर क्वार्टर में एक बार रेलवे लॉन्च का एक्सेस भी ये क्रेडिट कार्ड आपको देता है, ठीक है। अच्छा, इसके बाद वही रिवॉर्ड पॉइंट सेम है जैसे प्लेटिनम वाले क्रेडिट कार्ड में थे, मैंने आपको बताया कि सौ रुपये का खर्चा करने पे आपको दो रिवॉर्ड पॉइंट्स मिलेंगे, ठीक है, वही चीज़। और वही अगर मान लो खर्चा करते हो इंश्योरेंस पे या फिर यूटिलिटी बिल पेमेंट पे, तो सौ रुपये का खर्चा करने पे सिर्फ एक ही रिवॉर्ड पॉइंट मिलेगा। एक रिवॉर्ड पॉइंट की वैल्यू पच्चीस पैसे के बराबर है, तो वो सारा का सारा बिल्कुल सेम है, ठीक है। एक यहाँ पे एडिशनल फीचर आता है माइलस्टोन बेनिफिट का, यानी अगर मान लीजिए आप पूरे साल भर में दो लाख रुपये का खर्चा कर लेते हो ना, तो आपको दो हज़ार रिवॉर्ड पॉइंट्स मिलेंगे। अब एक रिवॉर्ड पॉइंट की वैल्यू पच्चीस पैसे के बराबर है, तो वही दो हज़ार रिवॉर्ड पॉइंट की वैल्यू पाँच सौ रुपये के बराबर होगी। यानी पूरे साल भर में अगर आप दो लाख का खर्चा करते हो तो पाँच सौ रुपये का एक तरह से आपके पास कैशबैक आ जाएगा। लेकिन अगर आप पूरे साल भर में एक लाख का खर्चा करते हो तो इस केस में हज़ार रिवॉर्ड पॉइंट्स मिलेंगे, यानी ढाई सौ रुपये मिलेंगे। तो साल भर में अगर लाख रुपये का खर्चा किया है तो ढाई सौ रुपये का आपको फिर कैशबैक मिल जाएगा। ये इसका एडिशनल बेनिफिट हो गया। ज्वाइनिंग फीस पाँच सौ रुपये है। एनुअल फीस की बात करूँ तो पहले साल की तो बिल्कुल फ्री है, ठीक है जी। मतलब मान लो आज मैंने ये क्रेडिट कार्ड लिया, लेट सपोज मैंने एक जनवरी दो हज़ार चौबीस को लिया तो मेरे को फ्री में मिल गया। अब एक जनवरी 2025 आ गई, यहाँ पे भी मेरे को कोई फीस नहीं देनी। अब एक जनवरी 2026 को जाकर के मेरे को इसकी एनुअल फीस देनी है जो कि पाँच सौ रुपये है। ये एनुअल फीस जो है 2026 वाली, इसको भी मैं माफ़ करवा सकता हूँ। अगर मैं पूरे साल भर में डेढ़ लाख रुपए का खर्चा कर लेता हूँ तो मेरी एनुअल फीस भी माफ़ हो सकती है, ठीक है जी। फ्यूल सरचार्ज वेवर वही वन परसेंट का हो गया, ठीक है। ये सिर्फ एच पी सी एल के ही पेट्रोल पंप पे जाकर के मिलेगा मेरे को, दूसरे किसी पेट्रोल पंप पे फ्यूल सरचार्ज वेवर नहीं मिलेगा। बाकी डाइनिंग बेनिफिट्स वही पंद्रह परसेंट का, जो भी आईसीआईसीआई के पार्टनर रेस्टोरेंट्स है। एक एयर एक्सीडेंट का इंश्योरेंस मिल जाता है दो लाख रुपए का, अगर हवाई दुर्घटना हो जाती है तो दो लाख रुपए का आपको एयर एक्सीडेंट इंश्योरेंस मिल जाता है। इसके बाद रैंक थ्री पे हमने रखा है ये ICICI Bank का sapphiro credit card. अब ये क्रेडिट कार्ड बिकता बहुत ज़्यादा है, डिमांड भी बहुत ज़्यादा है, इसलिए मैंने इसे रैंक थ्री पे रख दिया। लेकिन मेरा पर्सनल ओपिनियन ये है कि जितनी इसकी फ़ीस है उस हिसाब से इसके फीचर्स बिल्कुल भी नहीं है। मतलब मैं रिकमेंड नहीं करता किसी को, लेकिन ये बिकता बहुत ज़्यादा है, फेमस बहुत ज़्यादा है, इसलिए मैंने मजबूरी वर्ष इसको रैंक थ्री पे रखा है। अदरवाइज मैं इसको रैंक थ्री पे ना रखता, मैं इस पूरी पाँच के अंदर भी ना रखता, क्योंकि बहुत महंगा क्रेडिट कार्ड है। और देखो फीचर्स वैसे आपको अच्छे लग जाएंगे, लेकिन ज्वाइनिंग फीस बहुत ज़्यादा है, उस हिसाब से इसके फीचर्स नहीं है, ठीक है। बाकी एक बार फिर भी डिस्कस कर लेते हैं, इतना डिमांड में रहता है, लोगों को पता नहीं क्यों पसंद है, बट फिर मेरी मजबूरी है तो मैंने यहाँ रख दिया, इसके फीचर्स हम देख लेते हैं, ठीक है जी। सबसे पहले वेलकम बेनिफिट. अब वेलकम बेनिफिट ऐसा नहीं है कि हर बार आपको मिलेंगे, रिन्यू जब होता है क्रेडिट कार्ड तो वेलकम बेनिफिट खत्म हो जाते हैं। सिर्फ जब क्रेडिट कार्ड मिलता है एक बार ही हम इन वेलकम बेनिफिट्स का फायदा उठा सकते हैं। तो इसका वेलकम बेनिफिट में सबसे पहला तो ये है कि आपको टाटा क्लिक का वाउचर मिल जाता है, ठीक है। टाटा क्लिक का वाउचर मिलेगा तीन हज़ार रुपये का, सीधा सीधा भाई आप टाटा क्लिक पे जाओ, कोई भी सामान वामान आपने खरीदना है तो तीन हज़ार रुपये का आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। दूसरा है ईज माई ट्रिप के वाउचर मिलेंगे। ईज माई ट्रिप क्या है, एक तरह से जहाँ से आप अपनी हॉलीडेज प्लान कर सकते हो, फ्लाइट की बुकिंग, होटल की बुकिंग, ये सब कुछ कर सकते हो। वहाँ पर आपको चार हज़ार रुपये के, मतलब एक तरह से टोटल चार हज़ार रुपये के वाउचर्स मिलेंगे, लेकिन दिक्कत यह है कि चार वाउचर्स मिलेंगे एक एक हज़ार रुपये के, ठीक है, एक एक हज़ार रुपये के चार। अब प्रॉब्लम क्या है, या तो चार हज़ार रुपये के वाउचर देता मेरे को, ठीक है, मान के चलो कि मेरे को फैमिली के साथ सपोज करो कि अंडमान निकोबार घूमने जाना है, ठीक है जी। अब मान लो मैंने पूरा ट्रिप डेढ़ लाख रुपये का प्लान किया, अब इसके अंदर मैं एक ही वाउचर तो यूज़ कर पाऊंगा एक हज़ार रुपये का। अब एक हज़ार का डिस्काउंट करा के मान लो मैं एक लाख उनचास हज़ार रुपये पे करता हूँ, भाई या तो मेरे को चार हज़ार का पूरा ही बेनिफिट मिल जाता। अब हर रोज़ तो मैं अंडमान निकोबार नहीं घूमने जाऊँगा कि मैं इतना बंदा कहाँ घूमने जाता है, साल में एक बार चला जाएगा ज़्यादा से ज़्यादा। तो ये प्रॉब्लम है। वाउचर सुनने में अच्छा लग रहा है कि चार हज़ार रुपये के वाउचर हैं, चार वाउचर दे दिए, रोज़ रोज़ कहाँ एक तरह से हॉलीडे प्लान्स बनते हैं। बंदे मिडिल क्लास बंदा है, साल में एक बार घुमाएगा, दो साल में एक बार घुमाएगा, ऐसा तो है नहीं कि हर महीने मैं अंडमान निकोबार जा रहा हूँ, कभी गोवा जा रहा हूँ, वो पॉसिबल भी नहीं हो पाता है। तो ये चीज़ मेरे को अच्छी थोड़ी सी नहीं लगी, देना ही था तो चार हज़ार रुपये का एक वाउचर दे देते, बंदा अपना प्लानिंग व्लानिंग कर लेता है। चलो इसके बाद एक ऊबर का वाउचर मिलता है, ये ठीक है, ये टोटल हज़ार रुपये के मिलते हैं, लेकिन इसमें भी यही है कि ढाई सौ ढाई सौ रुपये के चार वाउचर आपको मिलेंगे। ऊबर चलो ठीक है, अगर आप मेट्रो सिटी में रहते हो तो ये यूज़ कर सकते हो आप ऊबर को कहीं ना कहीं, चाहे चार बार कर लो चाहे दस बार करवा लो, ये ठीक है। उसके बाद एक क्रोमा का वाउचर मिलता है, ये बोलते हैं कि उस क्रोमा पे जाके अगर आप पाँच हज़ार रुपये का कम से कम सामान खरीदते हो तो सीधा पंद्रह सौ रुपये का आप डिस्काउंट उठा सकते हो। तो ये तो हो गई चार इसके वेलकम बेनिफिट, ठीक है जी। उसके बाद दूसरा ये है, एक ना ड्रीम फोक मेंबरशिप होती है एयरपोर्ट लॉन्चेस के लिए। जैसे आपने प्रायोरिटी पास का नाम सुना होगा, बहुत बड़ी कंपनी है, इंटरनेशनल, दुनिया भर में उसके बहुत सारे एयरपोर्ट लॉन्च के लॉन्चेज हैं, ठीक है, मतलब उनके साथ टाई अप है। ऐसे ही ड्रीम फोक मेंबरशिप है, वो प्रायोरिटी पास यूएसए की है, ये इंडियन कंपनी है। इसके भी दुनिया भर में साढ़े चार सौ एयरपोर्ट्स के अंदर एक तरह से एयरपोर्ट लॉन्चेज हैं, ठीक है। ये बोलते हैं कि आपको इसकी मेंबरशिप मिल जाती है, यहाँ से आप एक तरह से दो इंटरनेशनल एयरपोर्ट लॉन्च का एक्सेस यूज़ कर सकते हो साल भर में, और साथ में इंडिया के अंदर लॉन्जेस तो नहीं मिलेंगे लेकिन दो स्पा सेशंस आपको मिल जाएंगे। तो इसका ये बेनिफिट हो गया कि ड्रीम फोक की आपको मेंबरशिप मिल जाती है, ठीक है जी। अच्छा, इसके अलावा अब क्योंकि इंडिया में आपको एयरपोर्ट लॉन्च का एक्सेस ड्रीम फोक में नहीं दिया, तो इसलिए इन्होंने एयरपोर्ट लॉन्च का अलग से एक्सेस दे दिया, इस क्रेडिट कार्ड में अलग से फीचर दे दिया। ये बोलते हैं कि आपको साल भर में नहीं, इसको आपके अंदर चार लॉन्चेस इन ईच, हाँ ये आपको चार लॉन्चेस हर क्वार्टर में मिलेंगे, यानी साल भर में हो गए चार चौक सोलह, चार साल भर में आप सोलह बार एयरपोर्ट लॉन्च का एक्सेस यूज कर सकते हो इंडिया के अंदर। ये डोमेस्टिक लॉन्च का इसका फायदा हो गया, यानी एक तरह से सोलह बार इंडिया में एयरपोर्ट लॉन्च हो गया, और साथ में पीछे हमने देखा ड्रीम फोक के दो इंटरनेशनल लॉन्च आपको एक्सेस दे रहा है और दो इंडिया में स्पा सेशन दे रहा है। तो ये एक तरह से एयरपोर्ट्स का आपको फायदा दे रहा है मेन एक तरह से। तो ये आपको देखना पड़ेगा कि अगर आपका बहुत ज़्यादा एयरपोर्ट पे आना जाना है तो उस केस में ठीक है फिर ये क्रेडिट कार्ड, लेकिन एयरपोर्ट से कोई लेना नहीं देना नहीं, फिर तो बिल्कुल ही यूजलेस सा हो जाता है, ठीक है जी। अच्छा, इसके अलावा गोल्फ के वो मिलते हैं आपको। अच्छा एक चीज़ और, ये एयरपोर्ट का जो डोमेस्टिक वाला आपको एक्सेस मिल रहा है ना, ये तभी मिलेगा अगर आपने पिछले क्वार्टर में पाँच हज़ार रुपये का कम से कम खर्चा किया हो। आपने पिछले क्वार्टर में अगर पाँच हज़ार का खर्चा नहीं किया तो इस केस में आपको फिर एयरपोर्ट के जो डोमेस्टिक लॉन्च का बेनिफिट है वो नहीं मिलेगा। यानी पिछले क्वार्टर में कम से कम अपने क्रेडिट कार्ड से पाँच हज़ार का खर्चा आपने किया होना चाहिए। इसके अलावा गोल्फ कोर्स में आपको एक तरह से हर आ, क्या बोलते हैं चार राउंड्स मिल जाते हैं, चार बार आपको फ्री में एंट्री मिल जाती है हर महीने, ठीक है। लेकिन इसका ये टर्म एंड कंडीशन है कि पिछले महीने में आपने कम से कम पचास हज़ार रुपये का खर्चा किया होना चाहिए, तभी अगले महीने में आपको चार बार गोल्फ कोर्स की फ्री में एंट्री मिलेगी, ठीक है जी। अच्छा इसके बाद आगे बढ़ते हैं। इसके बाद वही बुक माई शो का बेनिफिट आ जाता है। इसमें यह है कि मैक्सिमम पाँच सौ रुपये तक आप बेनिफिट उठा सकते हो। यानी एक तरह से मान लो आपने इस बार दो टिकटें बुक करी, पहली टिकट पाँच सौ की थी, दूसरी भी मतलब पाँच सौ रुपये की थी, तो पहले वाली की तो आपको देने, दूसरे वाली टोटली फ्री हो जाएगी। लेकिन अगर आपने छः सौ छः सौ रुपये की बुक करी है तो दूसरे वाली पे पाँच सौ रुपये मिलेगा आपको। टोटल ये छः सौ तो भरने ही है, दूसरे वाले के सौ भरने हैं तो सात सौ रुपये आपको भरने पड़ेंगे। लेकिन ठीक है, पाँच सौ रुपये से ज़्यादा अगर आप दिल्ली गुड़गांव में भी रहते हो तब भी इतनी महंगी टिकटें नहीं होती है मूवीज़ वूवीज़ की। अच्छे से अच्छी टिकट भी बुक करोगे तो छः सौ सात सौ रुपये मैक्स मैक्सिमम टिकट होती है। मतलब अब पता नहीं आ गई हूँ इससे भी महंगी महंगी तो मुझे पता नहीं, बट जहाँ तक मेरे को लगता है इससे ज़्यादा नहीं होती है टिकटें विकटें, ठीक है। तो मतलब मैक्सिमम बेनिफिट उठा सकते हो। पता लगे कहीं बहुत ही बड़े शहर में रहते हो, हज़ार रुपये की भी टिकट है तो भी चलो दूसरी पे पाँच सौ रुपये का बेनिफिट तो मिल ही जाएगा आपको, तो वो चीज़ है, ठीक है। ये बुक माई शो पे ही हम कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा इसके बाद ये चीज़ है कि ये कितनी बार कर सकते हैं, ठीक है। तो महीने में दो बार आप इस मूवी टिकट्स का फ़ायदा उठा सकते हो, ठीक है। तो मतलब एक तरह से हज़ार रुपये आप हर महीने बचा सकते हो एक तरह से, ठीक है जी। अच्छा इसके बाद फ्यूल सरचार्ज वेवर वही वन परसेंट का आप यहाँ पे भी बचा सकते हो, ठीक है। एक ना यहाँ पे एडिशनल फीचर्स मिलते हैं कुछ, ये जैसे कि आपका पर्सनल एक्सीडेंट कवर हो गया, परचेज प्रोटेक्शन हो गया, कोई बैग बुक गुम हो गया, तो इतनी इतनी ये लाइबिलिटीज़ कवर करता है। बाकी ये फीचर को काटा भी मार सकते हो, क्योंकि जब सच में कोई बैग वैग गुम हो जाता है एयरपोर्ट पर या कहीं पर भी, तो ये सारे के सारे फीचर्स धरे के धरे रह जाते हैं, तो मतलब इसको आप इग्नोर भी कर ही सकते हो, ठीक है। बाकी इसकी ज्वाइनिंग फीस बहुत ही ज़्यादा है, पैंसठ सौ रुपये है, और इसकी एनुअल फीस पैंतीस सौ रुपये है। और अगर आप साल भर में छः लाख रुपये का खर्चा करते हो तो एनुअल फीस माफ़ करवाई जा सकती है। लेकिन मैं वही चीज़ कह रहा हूँ कि ज्वाइनिंग फीस पैंसठ सौ रुपये है, तो उस हिसाब से इसके फीचर्स नहीं है, मतलब सेफीरो क्रेडिट कार्ड के, ठीक है। तो मतलब मेन ये चीज़ थी, ठीक है जी। चलो इसके बाद आगे बढ़ते हैं। इसके बाद अगला जो क्रेडिट कार्ड है ये है आईसीआईसीआई, जो रैंक टू पे रखा गया है, ये है ICICI Bank का HPCL super saver credit card. ये क्रेडिट कार्ड का बेनिफिट है आपको एक तरह से पेट्रोल वेट्रोल डलवाने में फ़ायदा मिलेगा। लेकिन ये चीज़ ध्यान रखना, नाम में ही क्लियर है, HPCL super saver credit card. तो जो भी खर्चा करोगे वो एचपी के पेट्रोल पंप पे जाया करना, ऐसा नहीं कि इंडियन ऑयल पे जाया कर दिया या फिर भारत पेट्रोलियम पे कर दिया, ठीक है। तो एचपी के पेट्रोल पंप पे ही खर्चा करना, अच्छा क्रेडिट कार्ड है अगर आप पेट्रोल वेट्रोल पे कुछ पैसा बचाना चाहते हो। ज्वाइनिंग फीस की बात करें तो पाँच सौ रुपये है, कोई ज़्यादा नहीं है। एनुअल फीस पाँच सौ रुपये ही है, लेकिन अगर आप साल भर में डेढ़ लाख का खर्चा कर लेते हो तो एनुअल फीस बिल्कुल माफ़ हो जाती है। अच्छा, अब ज्वाइनिंग फीस पाँच सौ रुपये तो दी है, लेकिन ये भी मेरे को वापस मिल जाएगी वेलकम बेनिफिट में, क्योंकि ये जैसे ही क्रेडिट कार्ड आपके पास आएगा, ये बोलते हैं कि आपको जैसे ही क्रेडिट कार्ड एक्टिवेट हो गया दो हज़ार रिवॉर्ड पॉइंट्स मिल जाएंगे। एक रिवॉर्ड पॉइंट की वैल्यू पच्चीस पैसे के बराबर है, तो यहाँ पे मेरे को सीधा सीधा पाँच सौ रुपये का तो एक तरह से वापस ही वो मिल गया, मतलब ज्वाइनिंग फीस जो पाँच सौ दी थी वो तो वापस ही आ गई मेरे पास। अच्छा, इसके अलावा ज्वाइनिंग बेनिफिट में ये बोलता है कि जैसे ही क्रेडिट कार्ड आपके पास आए ना, आपको एचपी की पे ऐप डाउनलोड करनी है प्ले स्टोर पर जाके।
पे ऐप डाउनलोड करने के बाद उस पर हज़ार रुपये का रिचार्ज करना है। हज़ार रुपये का रिचार्ज करते ही आपको ग्यारह सौ रुपये क्रेडिट हो जाएंगे, यानी सौ रुपये आपको वहाँ पे मिल जाएंगे। अब इस एच पी पे ऐप का फ़ायदा क्या है कि एक तो आप मान लो एच पी के पेट्रोल पंप पे जाओगे, क्रेडिट कार्ड से पेमेंट करोगे, एक एच पी के पेट्रोल पंप पे जाके मतलब पेमेंट करोगे आप एच पी पे ऐप की मदद से, तो आपको एडिशनल कैशबैक मिलेगा। तो ये आप डाउनलोड कर लेना, इस पर आराम से जब भी पेट्रोल वेट्रोल डलवाओ तो एच पी की पे ऐप से पेमेंट करना, तो आपको ज़्यादा कैशबैक मिलेगा। मैं बताता हूँ कैसे मिलेगा, क्योंकि देखो इसका जो फ्यूल बेनिफिट है ना वो ये बोलता है, ये लिखते हैं कि पाँच परसेंट का आपको कैशबैक मिलेगा, यानी सौ रुपये का पेट्रोल डलवाया एचपी के पेट्रोल पंप पे जाके तो पाँच रुपये का आपको कैशबैक मिलेगा, ठीक है। लेकिन अगर मान लो अब ये पाँच को भी आप फोर प्लस वन लिखो, क्योंकि वन परसेंट तो फ्यूल सरचार्ज वेवर ही हो गया, तो उसको तो आप हटा सकते हो, क्योंकि फ्यूल सरचार्ज क्या है, मान लो सौ रुपये का तेल डलवाया, क्रेडिट कार्ड से पेमेंट करी तो एक सौ एक रुपया कटता है। बैंक बोलता है कि ये एक रुपया हमने जो सरचार्ज लगाया उस पर ही हम वेवर दे रहे हैं, तो वही बात होगी ना, सौ का तेल डलाया तो सौ रुपये ही देने हैं, तो ये एक को हटा दो, मान लो चार परसेंट मेरे को मिला। लेकिन अगर मैं यही पेमेंट एच पी पे ऐप से करता हूँ तो मेरे को डेढ़ परसेंट का एडिशनल कैशबैक मिल जाता है, तो चार प्लस डेढ़ साढ़े पाँच परसेंट का कैशबैक मेरे को मिलेगा। तो मैं भाई एच पी की ऐप डाउनलोड ही कर लूँगा और उससे ही पेमेंट कर दूंगा पेट्रोल वेट्रोल की, तो ज़्यादा बेटर है। तो साढ़े पाँच परसेंट का तो कैशबैक मिलेगा, लेकिन टर्म एंड कंडीशन ये है कि मेरे को एक तरह से महीने में ज़्यादा से ज़्यादा दो सौ रुपये का ही बेनिफिट मिलता है, ठीक है। तो ज़्यादा से ज़्यादा मैं दो सौ रुपये का ही फ़ायदा उठा सकता हूँ हर महीने। ऐसा नहीं कि मैं दस हज़ार रुपये का तेल डलवा रहा हूँ, पचास हज़ार रुपये का डलवा रहा हूँ तो हर एक पे ही साढ़े पाँच परसेंट का कैशबैक मिल रहा है, नहीं, महीने में मैं ज़्यादा से ज़्यादा दो सौ रुपये का ही कैशबैक ले सकता हूँ, ठीक है जी। अच्छा, इसके अलावा रिटेल पे अगर मैं कोई भी खर्चा करता हूँ तो सौ रुपये का खर्चा करने पे मेरे को दो रिवॉर्ड पॉइंट्स मिलेंगे, यानी पचास percent, zero point five zero percent का कैशबैक मिलेगा, ठीक है जी। इसके अलावा एयरपोर्ट लॉन्च पे वही एक लॉन्च का एक्सेस मिलेगा हर क्वार्टर में, और पाँच हज़ार रुपये का मिनिमम पिछले क्वार्टर में खर्चा किया होना चाहिए तभी वो मिलेगा, ठीक है। अगर मैं ग्रोसरी, यूटिलिटी बिल या डिपार्टमेंटल स्टोर पर भी कोई भी खर्चा करता हूँ तो इस केस में भी मेरे को पाँच परसेंट का कैशबैक मिलेगा, लेकिन टर्म एंड कंडीशन ये है कि महीने में ज़्यादा से ज़्यादा सौ रुपये का ही मैं बेनिफिट उठा सकता हूँ। अच्छा, इसके अलावा वही चीज़ है, मूवी टिकट अगर मैं बुक करता हूँ, चाहे आइनॉक्स से करूँ चाहे बुक माई शो से करूँ, मूवी टिकट बुक करने पर मेरे को पच्चीस परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा दूसरे वाली मूवी टिकट पे, और महीने के ज़्यादा से ज़्यादा मैं सौ रुपये का ही इसमें बेनिफिट उठा सकता हूँ, ठीक है जी। और बाकी ये दूसरे बेनिफिट्स हैं, ये मतलब ठीक है, चलो। इसके बाद बेस्ट क्रेडिट कार्ड की बात करें तो वो हमेशा की तरह ICICI Bank का अमेजोन ही क्रेडिट कार्ड है। ICICI Bank का जो amazon pay credit card है, इस क्रेडिट कार्ड का सीधा सा फंडा ये है कि ये क्रेडिट कार्ड आपके पास आ गया, इस क्रेडिट कार्ड से अगर आप अमेजोन पे जाके कोई भी खर्चा करते हो तो आपको पाँच परसेंट का कैशबैक मिलेगा, लेकिन टर्म एंड कंडीशन ये है कि उसके लिए आपके पास अमेजोन प्राइम की मेंबरशिप होनी चाहिए। अमेजोन प्राइम की अगर मेंबरशिप है, अगर आप अमेजोन प्राइम के मेंबर हो तो पाँच परसेंट का कैशबैक मिलेगा। अगर आपने अमेजोन प्राइम की मेंबरशिप नहीं ले रखी तो उस केस में फिर आपको तीन परसेंट का ही कैशबैक मिलेगा। अब ये प्राइम क्या बला है, देखो यहाँ मैंने स्क्रीनशॉट भी लगा दिए। ये अमेजोन प्राइम अगर आप खरीदोगे तो साल भर की चौदह सौ निन्यानवे रुपये की इसकी मेंबरशिप आती है। इसके अंदर आपको वही जैसे अमेजोन प्राइम पे जाते हो तो अलग अलग मूवीज़ वूवीज़ ओ टी टी प्लेटफॉर्म हो गया। इसके अलावा कोई भी अमेजोन से सामान मंगाओगे तो तुरंत मिल जाता है ये सामान, जैसे उसकी डिलीवरी जल्दी हो जाती है। मान लो नॉर्मल कस्टमर मैं हूँ, प्राइम मेंबर नहीं हूँ, तो मान लो पाँच दिन में मेरे को कोई सामान डिलीवर होएगा तो इस केस में तुरंत फटाफट सेम डे या एक दिन के अंदर अंदर डिलीवर हो जाता है। डिलीवरी फ़ीस नहीं लगती है। इसके अलावा अलग अलग ये पाँच परसेंट का कैशबैक तो मिलता ही मिलता है, साथ में दूसरे बेनिफिट्स भी हो गए, प्राइम म्यूजिक मिल जाता है, प्राइम वीडियोज़, ये सब कुछ मिलता है, ठीक है। अच्छा, तो ये चीज़ हो गई कि सबसे पहली चीज़ तो अगर मैं प्राइम मेम्बरशिप लेता हूँ तो मेरे को कोई भी, अगर मैं अमेज़ोन इसका खर्चा करता हूँ क्रेडिट कार्ड से तो मेरे को पाँच परसेंट का कैशबैक मिलेगा। कोई भी सामान खरीदता हूँ, कोई अपर लिमिट नहीं है, भले मैं एक करोड़ का सामान खरीद लूँ मेरे को पाँच लाख का कैशबैक मिलेगा। अगर प्राइम मेंबर नहीं हूँ तो तीन परसेंट का कैशबैक मिलेगा। इसके अलावा अमेज़ोन पे से अगर मैं अमेज़ोन पे से कोई भी खर्चा करता हूँ तो इस केस में मेरे को दो परसेंट का कैशबैक मिलेगा। अब ये अमेज़ोन पे क्या है, जैसे आपका ये गूगल पे शूगल पे होता है वैसे ही अमेज़ोन पे है। यहाँ पे अमेज़ोन का अपना एक वॉलेट है, इसमें पैसे डालो, किसी को स्कैन करने हैं, पैसे भेजने हैं, मोबाइल रिचार्ज करने हैं, जैसे पेटीएम है वैसे ही अमेज़ोन पे है, ठीक है। किसी को गिफ्ट कार्ड बना के भेजना, आजकल बहुत चल रहा है कि सामने वाले का बर्थडे है तो हैप्पी बर्थडे टू you लिख के लोग दो हज़ार रुपये का एक गिफ्ट वाउचर बनाते हैं और सामने वाले को भेज देते हैं कि लो जी आपका बर्थडे है, ये दो हज़ार रुपये का गिफ्ट वाउचर पकड़ो, और दो हज़ार रुपये वो रिडीम करता है और दो हज़ार रुपये का अमेजोन से कोई भी सामान खरीद सकता है। तो आजकल ये भी बहुत चल रहा है, ठीक है। तो ये सारी की सारी चीज़ें ही अमेजोन पे है, इससे कोई भी खर्चा करते हो इसके ऊपर जा करके तो दो परसेंट का आपको कैशबैक मिलेगा अनलिमिटेड। लेकिन एक चीज़ और है, अगर यहाँ से आप फ्लाइट की बुकिंग करते हो तो इस केस में दो की जगह पाँच परसेंट का आपको कैशबैक मिलेगा, ठीक है जी। बाकी ये सारी की सारी चीज़ें हो गई, ठीक है। अमेजोन पे फ्लाइट और होटल की, सॉरी अमेजोन पे पे फ्लाइट और होटल की कोई बुकिंग करते हो तो दो परसेंट नहीं पाँच परसेंट का आपको कैशबैक मिलेगा। बस ये सारी की सारी चीज़ें होगी। बाकी कहीं पे भी खर्चा करते हो तो एक रिवॉर्ड पॉइंट मिलेगा, मतलब कहने का मतलब कि अगर कहीं पे भी इसके अलावा रिटेल विटेल का कोई भी खर्चा करते हो तो वहाँ पे वन परसेंट का आपको कैशबैक मिलेगा। तो ये सारा का सारा था अमेजोन पे क्रेडिट कार्ड के बारे में, ठीक है। बाकी ये पांचों के पांचों क्रेडिट कार्ड हमने डिस्कस कर लिए। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी। अभी के लिए this is the end of the video. Thanks for listening and thank you all.